महाराश्ट के पालगर में मोबलिंचिंग की घटना पर निर्मोही अखाड़े की पंच महन भगवान दास महमंडी एश्वर ने रोज व्यक्त किया है इस घटना पर हुआने महाराश्ट की शिपसेना सरकार से आरोपियों को खांसे की सजागी मांग की है उन्होंने कहा कि अगर दोसियों एवग पुलिस पर कड़ा एकसन नहीं दिया गया तो साधूं की तोली लॉकडाउन खुलने के बाद महाराश्ट में आंदोलन करतेगी जिसमें जूना अखाड़ा और निर्मोही अखाड़ा सहिद देश के तेरा अखाड़ों के साधू संत एक जुठो कर पर दर्शन करेंगे अभी तक आप लोगों ने संतों का साही इसनान और प्रबचन ही देखा है मगर साधूं का गुस्सा नहीं देखा योगी देश के साधूं का मोती और अमित साह काफी संबान करते हैं और इससे साधूं के भीड के द्वारा हत्या की जाए तो यह काफी निंदनी है हमारे संतों में बहुत ज़्यादा अक्रोस है यहां तक कि कुराना वारिस से लॉगडाउन लगा हुआ है इसलिए संत महात्मा अपने अपने आस्रमों में बैठे हुए इंतजार कर रहे हैं कि महाराष्ट की सरकार क्या निर्णे देती है ऐसे कांड करने वालों को फांसी जैसी सजा देनी चाहिए और हमारे अखाड़ा परस्थ के अध्यच्छ है और महामंत्री नरेंद गिरी जी हरी गिरी जी हम उनके इसारे पे चलने वाले हैं मोदी जी से अमिसाह जी से हमारी हाथ जोड़ करके बिनते ही है कि जिस देश में रिशियों की प्रधानता दी जाती है भगवान की प्रधानता जी जाती है और भगवान का प्रादुर भाव करने वाले भी रिशी महात्मा है और इस देश में रिशी महात्मा की हत्या हो रह पुलिस की गल्ती से हुआ है, पुलिस ने महात्मा को भीड मेला करके ढखेला है, इनके साथ भी कडी से करी कारवराय conex होना चाहिए, देश की रच्छा करने वाले भच्छक बन जाएं, तो उनके साथ कौन से कारवराय करना चाहिए, सरकार जानती है चेतर पोसे से सिभारे की and report education with moral values the only institution with all latest facilities computer lab science lab experience teachers air condition hostel with all facilities the best education institute in the area the Pramodayi International College Chhansi Road Maurani